तीन Leadership Qualities जो सबके अंदर होना मस्ट है और सबके अंदर होना ही चाहिए, और तीसरा वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Welcome back दोस्तों, हंड्रेड डेज कम्युनिकेशन चैलेंज के तैंतीसवें दिन में आपका स्वागत है। तो ये तीन क्वालिटीज़ जिसके अंदर है तो वो एक सच्चा लीडर है और एक ट्रू लीडर है। नंबर वन, करेज, fearlessness. सात जुलाई अठारह सौ तिरानबे को Mahatma Gandhi ट्रेन से सफ़र कर रहे थे साउथ अफ्रीका में, और पीटर मैरिजबर्ग स्टेशन से उनको धक्का देकर बाहर निकाल दिया गया था। ऐसा क्यों किया गया था? Because वो गलती से गोरे लोगों के कंपार्टमेंट में आ गए थे, गोरे लोगों के डिब्बों में आ गए थे, क्योंकि उस टाइम साउथ अफ्रीका में रेसिज्म बहुत ज़्यादा चल रहा था, इसी वजह से गांधी जी को धक्का देकर बाहर निकाल दिया गया था। और उस टाइम साउथ अफ्रीका में अंग्रेज़ों की राज चल रही थी, तो Mahatma Gandhi को बहुत गुस्सा आया इस बात पर कि मुझे क्यों धक्का दिया गया। तो Mahatma Gandhi ने वहाँ पर आंदोलन छेड़ दिया, सत्याग्रह आंदोलन। आखिर Mahatma Gandhi की जगह सोचिए कोई दूसरा बंदा रहता, कोई दूसरा आदमी रहता तो वो क्या करते, क्योंकि पूरा साउथ अफ्रीका में अंग्रेज़ों का राज था। लेकिन Mahatma Gandhi एक हिम्मत वाले इंसान थे, एक करेजियस इंसान थे, एक उनके अंदर एक fearlessness एटीट्यूड था। जब वो हिंदुस्तान भी आए तो वहाँ भी देखा कि यहाँ पर अंग्रेज़ों को राज चल रहा है, अंग्रेज़ ही राज कर रहे हैं, रूल कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी उन्होंने आंदोलन छेड़ दिया। Mahatma Gandhi फिजिक्स से इतने स्ट्रांग नहीं थे, इतने मजबूत नहीं थे, बट उनके अंदर करेज थी, हिम्मत था और उनके अंदर fearlessness एटीट्यूड था। इसकी वजह से Mahatma Gandhi इतने बड़े लीडर बन पाए और देश के राष्ट्रपिता बन पाए। करेज अच्छा बॉडी होने से नहीं आता, अच्छा फिजिक होने से नहीं आता, करेज अंदर होनी चाहिए, हिम्मत अंदर होनी चाहिए। Mahatma Gandhi के अंदर एक करेज कूट कूट के भरा हुआ था, लेकिन फिर भी वो किसी से नहीं डरे और अंग्रेज़ों से मुकाबला किया बिना हथियार के। दूसरा quality, quality number two, compassion, empathy, मतलब सहानुभूति, हमदर्दी। दो हज़ार आठ में जब इंडिया के ताज होटल पर हमला हो गया था, पाकिस्तान के कुछ आतंकवादियों ने हमला कर दिया था, तो हमले में जो लोग शहीद हुए थे, जो लोग मर गए थे, Ratan Tata उनके घर गए थे पर्सनली और उनको जाकर उनका मुआवजा दिया था, उनका जो भी बनता था वो दिया था। Ratan Tata इतने बड़े इंसान, Ratan Tata को जाने की क्या ज़रूरत थी सबके घर में। Ratan Tata इसलिए गए because Ratan Tata एक ट्रू लीडर हैं, एक ट्रू आइकॉनिक लीडर हैं और leadership के आइकॉन माने जाते हैं। और उनके उनके अंदर Compassion और हमदर्दी, सहानुभूति कूट कूट कर भरी हुई है। तो ये दूसरा Leadership Quality है Compassion और करेज, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर इंसान के अंदर होना चाहिए क्वालिटी। और तीसरी क्वालिटी Dreamer, थिंकर, visionary. एक सच्चा लीडर एक बड़ा visionary होता है, बड़ा थिंकर होता है और बड़ा Dreamer होता है।
एक सच्चा लीडर हमेशा बड़ा सोचता है और उनके पास विजन होता है, दस साल का, बीस साल का, तीस साल का लॉन्ग टर्म सोचता है। जिसके अंदर ये विजन नहीं होता, जिसके अंदर ये थिंकिंग एबिलिटी नहीं होती, जिसके अंदर ड्रीम करने की एबिलिटी नहीं होती, वो एक सच्चा लीडर नहीं बन सकता और ना ही किसी को गाइड कर सकता है। तो ये तीनों क्वालिटी सबके अंदर होना मस्ट है और सबके अंदर होना ही चाहिए ताकि वो एक ट्रू लीडर बन सके और आके सबको लीड कर सके, एक अच्छा लीडर बन सके। तो ये तीन क्वालिटी दोस्तों आप सबको डेवलप करनी चाहिए ताकि आप एक ट्रू लीडर बन सकें और एक सच्चा लीडर बन सकें। That's all from my side. ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.